नमस्कार दोस्वों आप शवी का बहुत बहुत शुवागते दोस्वों केशे हैं आप शवी उमीद करते हैं कि माताराने के शिर्वाद शुय आप अपरी शुवन काल में बहुत यच्छ होंगे उद्धम शुफों का लाब ले रहे होंगे दोस्वों आज की इस वीडियो में आपके राश्य के जितने भी जाता के उन शवी की मन के शारी बाते हम बताने वाले हैं जी हैं दोस्तों एक प्रकार्शी कहें, तो कुछ ऐसी कड़वी बाते हैं, जो कि दोस्तों आप मन में जानते हैं, लेकिन दोस्तों बाहर में आप नहीं दिखा रहे हैं, जी हैं दोस्तों, दोस्तों जितने भी आपके राश्य के जाते हैं, इस दुनिया में अगर आप रहते चाले आपको आखरी मिल रहा है coding आज की इस विडियो में हम पूरे हे विश्जारश घुश बताने वाली है शाद शा डूससों तो तो श्व में सब्सक्रा में जो बड़ए हिस्विटि खश्वियर भी खश्विटि आपको मिलने वाली है उनके भी बारे में बात करने वाले ह इतती बहुती परवल हो चुकी है आपके राशी वालों के लिए बहुती बड़े मोके हैं जो कि दोस्तों आपके शामने वाने वाले हैं कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क शिबी को बता दें कि आप ध्यान लगा करीने अंत तक देखिएगा दोस्तों इस वीडियो में हम आपके जुनकाल के आपके मन के ही बाते नहीं बलकि दोस्तों आपके वेशारी बातें बताने वाले ही जोके दोस्तों आपके जुनकाल में चल रहा है आप जिन शे परिशान ह आखिर क्यों परिशान है कौन सी वज़ा है जिसके करना आप शिबी के जुनकाल में इतने अशारी परिशानी आ रही है आखिर दोसों ब्रमान के कुल बाहरा राश्यों मेशी आपकी ही एक रिशी सिरासी है जिनके जुनकाल में इतनी परिशानी लगातार चलती रहती है अग विशय को ख़गि किसी नब बदल ही जाती है तो आपके दुखों नब खोशी आपकी मायुशु में वदल जाती है दोस्तों आज की बारे हम आप प्रभी को बताने वाले हो। आपके इहनी गलतियों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं और आपके उशम जाने वाले हैं पर दोस्वों जब आप इन शवी सचाय को जान लेंगे शमज़ लेंगे तो दोस्वों आप शिवी को बता दें कि आपको अपने आप पर एकिन होगा सचाई शुनकर आपके आँखों से आशू नहीं रुकेंगे बश हम यहीं कहेंगे एक शब्दों में तो दोसों वीडियो को आप अंत तक दिखिएगा जे दोसों आपको वह गलती केशे शुदारना है और कौन शे नहीं उपाई करने है जिसे आप शुदी के जुनकाल में शबलता के वहाँ नए मोड़ आ जाए जिनके आप कामना करते ही जिन्दगी में जो भी परिशानी आ रही है शारी परिशनियां शमाप्त हो जाए दोसों शबी के लिए हम आपको बहुती बड़ी और बहुती महत्पुन जो के दोसों आपके जुनकाल के लिए बहुती शरल है वही उपाई बताने वाले ही तो दोस्वां आज़सका यह जो वीडियो है बहुत ही महदपूर्न आप शबी के लिए होगा अगर आप इन्हें शमाजने के कोशिश करेंगे तभी दोस्वां और आप इश्किप करते रहेंगे कि आगे क्या है आगे क्या है तो दोस्वों आप कोई भी बातों कोई शमज नहीं पाएंगे और अगर आप इन्हें अंत तक ध्याश देखेंगे तो दोस्वों हम आपको इस बात की गरेंटी देते हैं कि दोस्वों आज का यह वीडियो आपको सच्चाई इन्सका बिल्कूल यह आपके आँखों में आशु लाएगा और दोस्वों आप अपने खुद से दोस्वों किशी और को नहीं खुद से आप खुद को कहेंगे कि आज शे हम यह गलती नहीं करेंगे और आपको यकीन भी होगा कि इह नहीं कर लेतों के वज़ेश्वों आपको अपने जुनकाल में इतने शमयश्याएं इतने परेश्यानें देखने को मर रही है जिहां दोस्वों सारी शमयश्याएं आपकी शमापत हो जाएंगी हम इश भात का दावा करते हैं बश हम आप शे एक ही वादा एक ही निवेदर करते हैं और एक ही बात करते हैं कि दोस्वों आज के इस वीडियो को आप अंत तक बिल्कुली ध्यास देखिएगा दोसों, ये चीज अगर आप कर लिएं, अंत तक वीडियो के इसाथ जुड़े रहें, तो दोसों, आज का ये वीडियो आप शिविकी जुनकाल ये जिवनकाल के लिए कौनशे वीडियो हो शावित होगा दोसों, वो आप शोज भी नहीं सकते। दोसों एक प्रकार्शे के हैं ये वीडियो आपके लिए इश्वर का दिया हुआ वर्दान है जी हां दोसों बहुती मेहनत बहुती गठन के इशाद आजके इस वीडियो का निर्मान किया गया है जो दोसों आपके राशे के शबी गुनों को देखते हुए बनाया गया है ताकि आपकी जो शोईवाई किश्मत विवाद जाग जाए ताकि आपकी जुनकाल में परिशानिया ना होए शारी बातें आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक परकार्शक हैं तो दोस्वों जिवनकाल का ये आपका जिवन जीना का एक नया रास्ता होगा अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे जी है दोस्तों ये आपका दाईत और करतेब होता है कि अब आप जो भी गलतियों की किये हैं उन गलतियों को शुदार लें और दोस्तों आज की इस वीडियो को आप अंत तक दिख लेंगी दोस्तों हम ये मान लेंगे कि ये आपके गलति शुदारने का पहला कदम है लिए बहुत यावशक है तो वह दोस्वा बात करते हैं पूरे विस्तार से उश्य पहले गर आप इश्वर को शच्चे दिल से मानते हैं, किशी भी इस वर को मानते हैं, भैगवान भोलीनात, माता लक्ष्मी, श्री हरी विश्णुजी, जिन्हें भी आप शच्चे मन, शच्चे शर्धाशी मानते हैं, यूट लोग शवीच सविद्धेविद उताओं के लिए मन में शर्धा रखते हैं लेकिन दोस्तों जो देवता आपके दिल की करीब है आप उनका नाम कमेंड बॉक्ष में लिख दीजेगा इस और आपका प्रम देवता है प्रम पुझी देवता वे आपके करमों की एक नई गठं करेंगे आपकी मस्तिज में एक नई हे उर्जा को देंगे जिन से आप रहाओं पर चलेंगे उस रहाओं में आपको शुपलता की प्राप्ति होगी दोस्टों यह जो बाते हैं यह भक्ति भरा आशा और विशुवास की पाते हैं अगर आपको इशुवर पर विशुवास है तो दोस्टों आप कमेंट जरूर कीजेगा और चैनल को आपको और कारगर शाबित होते हैं जी हैं दोस्टों तो आई दोस्टों बात करते हैं हम आप शुवर को बता दें कि आपका जो राशी है दोस्टों बहुती श्वक्ष राशी है आपकी राशी के जो माता पिता एक प्रगार्शे के हैं तो दोस्टों कर्मों के दाता जो ह वो भगवान श्वेंग शनिदेव हैं जे दोसों आप शिव को बिदा दे कि आपकी राशी के शबशे बड़े कर्म फल दाता ही है जे दोसों और दोसों हम आप शिव को बिदा दे कि इस राखिशी के जितने भी जाता है वे अपने परिवार की बहुत ही भलाई चाहते ही जिसे दोस्तों इनके लिए आप हमेशा प्रियाज करते रहते ही फिर भी दोस्तों ये जो आपकी राशी है शमान में थोड़ा शक कमजूर रहता है कि दोस्तों आप हमेशा दोसरों कीज़त करते हैं और कहीं न कहीं लोग आपको ठेस पहुचा देते हैं आपकी शमान ही करते हैं इस जगर आपको बहुती दिल से खुद में दोस्तों इस शक महशूर होता है जिसे लोग को लगता है कि आपका इस दुनिया में कोई है ही नहीं लेकिन दोस्नों हम आप शब को बदा दें कि आप अपने kang2020 को भली भाती निवाते हैं दोस्नों आप शबा भाव म श्वाबि मानि होते हैं या बुद्युमानिश ये आप काम निकलवाना जानते हैं आप बहुत ज़़्याधा भावग भी हो जाते हैं कभी-कभी जब लोग आपकी भावनों की पदर ना करता है और दोसों आप शिबी को बदा दें कि आप जो लोग होते हैं अच्छे कारी को बहुत ज़्यदा शारना करते हैं और शबी कारी को अच्छी तरिकेशी करना भी जानते हैं चाहे कोई भी कार हो कितना भी मुश्किल कारी हो अगर आप उनमें लग जाते हैं तो दोस्वों वो कारी कब पूरा हो जाते दोस्तों दूसरा वग्ति शुमई नहीं पाते हैं और आप लोग इतना जिदि होते हैं कि उशकार्य को अगर आपने हाथ में लिए हैं तो राजन्यति में अभी आप भाग लेते हैं तो दोस्तों आप लोग बहुत ही अच्य त्रिक Mete लेते हैं दोस्तों अध्यात्म में आप शुबिकी रूशी रहती यानि कि भगवान की उपर भरुश्र आपका टूरत रहता है चाहे लोग आपको कुछ भी कह दे लेकिन आप खुद से भगवान को कभी भी मीटा नहीं पाएंगे दोस्तों ये बात आप लिखवा लेजिए चाहे आप कितना भी कहेंगे कि इस धर्टवर पर भगवान नहीं है भगवान होते तो हमारी शाथ इतनी बुराई नहीं होती दोस्तों ये सब चीज आप बोल लेते हैं किसे के शामने लेकिन खुद से अपने दिल से आप इश्वर को नहीं मीटा पाते हैं जी हां दोस्तों आप तब चात रहती हैं दोस्तों शायता का भाव आपकी अंदर हमेशा से है जींतों हमेशा आप दूसरों की भला के लिए ही कार्य करते हैं किशी का बुरा नहों हो जाए दूस्तों यह सब भी आ अप हमेशा कोई भी कार्य करने छी पले सोचते हैं दोस्तों आप लोग जो होते हैं कभी भी खुद का शमान नहीं करते हैं दोस्तों दूसरों को खुश करने के लिए दोस्तों खुद को आप जोखी में डाल देते हैं आप हमेशा अपने परिवार की भलाई के लिए परिवार को खुश करने के लिए दोस्तों खुद की जो भी आपके अंदर जो भी एक छाय होती है जो भी आपके अर्मान होते हैं दोस्वों उनका गला दबा देते हैं यानि कि दोस्वों खुद की आप केर नहीं करते हैं अपने परिवार वालाओं की हमेशा शुआ आप केर करते हैं उनको खुश करने के लिए आप बहुत ही नीचे तक भी जा सकते हैं दोस्तों इससे भाव आपके रहता है यानकि दोस्तों छोटा सा छोटा भी आप एशे कारी कर सकते हैं जो लोग कह देता रहे तुम कौन से कारी कर रहे हो लेकिन दोस्तों आप अपने परिवार के लिए उश्यकारी को भी करने के लिए आप तयार रहते हैं जी हाँ दोस्तों हम आप शी को बता दें कि आपका जो दिल है उन्हें तभी ठीस मोचता है जब आपके शोचे वे शपने कड़ी मेहनत करने के बाद भी पूरे नहीं होते जी हाँ दोस्तों आप लोगों को बता दे कि आप करमशिल इंसान हैं करम पर हमेशा यकिन रहते हैं लेकिन दोस्तों कभी कवार एशी आपको जुनकाल में घटनाई हुई है और फिर एशी घटनाई शे आप गुजरे हैं जहां पर आपको लगा है कि कोई भी इंसान आपके शात खड़ा नहीं है और कुछ ही एशी लोग हैं जो आपको परिशान भी करते हैं जिसका आप हमेशा भला किये हैं वही लोग आपके लिए बुरा शाबित हो रहा है वही आपके काम में अर्चने बन रहे हैं दोस्तों अगर आपको शाल पहले देखेंगे ति दोस्तों आपका जो जीवन था दोस्तों ये अभी करत तेरह नहीं था दोस्तों पहली का जिवन आपके लिए बहुत ही अच्छा था पहले आप अच्छी कमाई कर रहे थे अच्छी तरिकेशे धन को अरजित कर रहे थे अच्छी तरिकेशे अपनी जिवने आपन कर रहे थे यानि कि दोस्तों घर परिवार में आपके विशारी चीज़ें थी जिनसे घर परिवार का महौल एक खुश तरीके से जी सके जी है दोसों ये सबी चीज़ें आपके लिए बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा था लेकिन दोसों पिछले दोशे तीन सालों के दरीकेम आप शिब के जुनकाल में काफी उशारी परिशानिया एक श्राथ आच चुका है जिनका आपको शामना भी करना पड़ रहा है दोसों कोई भी कार कर रहे हैं या कोई रोजगार है वाइपार है उश में लगातार आपकी अर्चने आती रहती है कोई परिशानी शमाप्त नहीं हो पाती तो दोसों कोई और परिशानी आपके जुनकाल में आ जाती है यानि कि दोस्टों जिनकाल में प्रिशानियों का आजवाना आपके लगे रहते हैं कभी आप दोस्टों अच्छी तरीकेशे खुश नहीं हो पाए हैं शबलता का मुँ मानो दोस्टों आक्षिव की जुनकाल में पिछले कईश मिशने आये हैं खुश आपके द्वार शिमानो रूट सी गई है शियां दोस्टों ये आपकी जुनकाल में चीज़ें हो रही है दोस्टों बार बार अर्चने आना दोस्टों ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है दोसों जिनकी जुनकाल में अर्चने आती है दोसों वही जानता है भले दोसों आपकी एक खाशियत है कि आप अपने कमजूरे अपने मुश्यूपतों को किशी के शामने जाहिर नहीं करते चाहे दोस्तों आप खुद ही उन्हें शोच कर उन्हें शमज कर चाहे कितना ही परिशान क्यों नो हो जाए जे दोस्तों और दोस्तों शाथ हम आप शीव को विदा दें कि ये जो शमय है आपको धन की बचत नहीं हो पा रही है जितना आप मेहनत कर रहे हैं आपके मेहनत काफ पाफल उतना नहीं मिल पा रहा है जितना आपको मिलना चाहिए शाद शाद दोस्तों पेशे भी आपके पास टिक नहीं पाते ही जे दोस्तों पेशे आपके जुनकाल में आते हैं लेकिन दोस्तों पेशे इधर चाहते हैं तो पेशे किसे ने किशी रूप में उधर चले जात परिशाद करें दोस्तों आपके जिवन में लगतार रुखाउट आ रही है जह दोसुं इन शबी का हम आज की वीडियो में उपाएं बताने वाले हैं इसलिए दोस्तों आप शिव को पहले कहें आज कहें है कि आज का ये वीडियो आप शिव क लिए कोई वर्दान से कम नहीं आम इन्हें अंततक ध्यान शें दिखिएगा जिया wszystkie दोस्वं हम आप शेंप को बतादक के आप शेंपकी जुनपुन केली आपकी जुनकाल के लिए की कि अब मुटिक भाणेश्व में आ गया है जिया दोस्वं उन्हों शेंपको उपाय वाले हैं तो दोस्तों वीडियो आपकी जुनकाल के लिए इतना महत्पून है कि दोस्तों आप कभी शपने में भी नहीं सोचे होंगे कि एक वीडियो हमारे जुनकाल में इतने शारे कारगर शाविद होंगे इतने शारे लाब आपको दिला कर जाएंगे जिया दोसों हम देख पा रहे हैं कि आपके उनकाल में पेशे कभी भी ठीके नहीं हैं और पेशे कहीं जगा आपके अटके हुए हैं जो पेशा आपको वापस नहीं आ रहे हैं जो पेशा आप किशी को उधार दिये हैं दोस्तों वो पेशा देने में आपके उकतर आते हैं याणि कि दोस्तों आप कर्ज दे कर फंच गए हैं जी है दोस्तों शादिशाद हम आपको बता दें कि कर्जिस से आप परिशान हो रहे हैं आपको जिसने कर दिया है दोस्तों वपेशा वापस लेने के लिए आपको परिशान भी कर रहा है दोस्तों हम आपको बता दें कि यश में जितना शमश्या है उन शबी का कारण क्या है आखिर क्यों ये किश्मत आपको रुला रही है, आखिर क्यों श्रमें आपको रुला रही है, कौन-कौन शी गलती करते हैं, दोस्तों, शाथी-शाथ कई बार एशा होता है, कि बंते-बंते कारी भी आखिरी में बिगड़ जाते हैं, कभी कभी दोस्तों इशा होता है कोई शमशिया नहीं होती फिर भी आप परिशान होते हैं यानि कि दोस्तों सब कुछ होने के बाद भी आप सोच कर परिशान हो जाते हैं वेशे तो दोस्तों आपके करम ही आपके अच्छी बुरी किश्मत के जिम्यदार होते ही इसे काम भी होते हैं जिसे आपकी किश्मत आपशी रूट जाती है जब किश्मत किशी से रूट जाती है तो दोस्तों राजा को भी बिक मंगा बना देती है जिए दोस्तों राजा को भी रंक बना देता है तोटे बरतन होते हैं। दोशों उन्हें तुरंत आपको घर्षे बाहर निकालकर फैक देना है। दोशों कहा जाता है कि इश्य जीवन में दुर्भाग जाता है जेनका अच्छा श्वभा रहा होता है। दोस्वों जो भी आपके घर में ऐसे टूटे बढ़ता है या फिर फटे फोटो है किशे ज़े तूटे भी वस्तु आपके घर में टूटा फटा हो तो दोस्वों उन्हें तूरंत ये घर शिबाहर कर दे घर में एशा कोई घड़ी है जोके तो पिछले कईश में शिब्ध ब जो भी तरकी हो रुख जाती है दोस्तों जोती शास के माने तो दोस्तों तूरंती इन सबी चीजों को घर्षे बाहर फेंग दना चाहिए इशे व्यक्ति का शोभाग दुरभाग में बदल जाता है चलते किश्मत भी रुख जाती है गर आपके घर में बंद गड़ी है तो दोस्तों आईशे ही इन चीजों को आपको घर्षे बाहर निकाल कर फेंग देना है इन इशे ही आपके शोभाग दुरभाग में बदल जाता है और इन इशे किश्मत आपको शमय आपको रुलाती रहती है घर में रखने इशे इन सबी चीज़ों का नकारत्मक अशर पड़ता है और माता लक्षमी इशे घर में कभी वाश नहीं करती दोस्तों काफी दिकते होती रहती है दोस्तों इस बात का आपको बश ध्यान देना होगा जीक हैं दोस्तों ध्यान देना है शादे शाद हम आपको बता दें कि दूसरी जो बात है दूसरों खराब हुए वस्त्र जी दूसरों अगर आप खराब हुए वस्त्र किश्री भी इंसान को दान करते ही चाहे दूसरों वह इंसान कोई अशयोग है या फिर कोई इंशान एशे है जो आपके घर में बिक्षा लेने के लिए आए है कोई गरीब मज़़ूर एशे हसाय व्यक्ति है जिनको आप दान कर रहे हैं तो दोस्वों भोल कर भी खराब वस्तर का दान मत कीजिगा खराब वस्तर का दान अगर आप करते हैं तो दोस्वों आप किशी और के घर में दुर्भागी को भेज रहे हैं और दोस्वों इश्वर ये चीज को कहीं न कहीं जरूरी देखता है और उनके दुर्भागी को आपके घर में वो व्यक्ति छोड़ कर चला जाता है इसलिए दोस्तों कभी भी खराब चीजों का दान आपको नहीं करना है खराब वस्तरी ही नहीं खराब कोई भी वस्तों जो कि टूटे पूटे हो खराब चपल ही हो तूटे चपल हो और कोई इशे कोई भी चीजों का आप दान करें दोस्तों ध्यान रहे दोस्तों वो चीज बिल्कुल ही नहीं होने चाहिए अगर आप दान नहीं करते रहे हैं तो दोस्तों कोई बात नहीं है लेकिन दोस्तों टूटे चीज़ों का भी आपको दान नहीं करना है इश्रे भी आपकी जो शोभाग है उनमें दुर्भागी शुरू हो जाती है जी दोसों वासुत सास्त के इंसाब से दोसों ये सब चीज़ों का दान करना यानि कि दोसों अपने घर में आप दुर्भागी को परविश करा देती है तो दोस्टों इने सभी चीजों का दान करना अब आपको छोड़ देना चाहिए जिए दोस्टों, शादिशा आपको बताया दें कि कभी भी किसी चीज का अगर आप दान कर रहे हैं तो दोस्टों अपने मन की अंदर गलत मान सा बिलकुल ही मत रखें जियां दोसों एशा मत कीजिए गाकी दोसों इनको क्या पता होगा दोसों अगर एशा ख्याल आपके अंदर आता है कभी भी आपकी इशी को ठगने का प्रयाश करते ही दोसों चाहे वो एक भी रूपया हो या फिर दस रूपया हो दोस्टों एशे आपका जो ख्यालात है इनसे भी आपका जो शौभाव है आपके जो अच्छे शौकर्म है दोस्टों आपके एक ही बुरी करम शौकर्म खराब हो जाएंगे और आपका शौभाग दुरुभाग में परिवर्तन होना उशी दिन से सुरू हो जाएगा और जब भी आप एशे गलत माशा रखकर किसी को भी कोई चीज दान भी करते हैं तो दोसों उनका फैदा आपको नहीं मिलेगा जी हाँ दोसों जब भी किसी चीज का दान करते हैं तो दोसों सचे मन शे आप उने दान कीजिगा जिया दोसों, अगर आपने किशी को कोई भी चीज का दान किया है, बिना गलत माशा से तो दोसों उस चीज का आपको पूरा अफल मिलेगा, शादे शाद कभी भी किशी से मुक्त में कोई भी चीज ना ले, जिया दोसों, कहा जाता है कि कभी भी किशी से कोई चीज या के घर प्रिवार पर पढ़ता है, आपके किशुमत पर पढ़ता है. दोसों इशका मुल्य जरूर आपको इचुकाना चाहिए, वरना दोसों ये कर्ज आपके कर्मों में रह जायेगा, क्यों दोसों वो जो व्यक्ति आपको कुछ दिये हैं, दोसों उन्हें आपको जो चीज़ दान किया है दोसों बिलकुल ये शच्चे मन से दान किया तभी उन्हें उस चीज़ का त्याग आपको दे कर किया है और दोसों उनका करम अच्छा हो गया लेकिन आपके पास होते हुए भी अगर आप उन जब चीज़ों को ले लेंगे तो तो दोस्टों इन्य श्यापश्यविकी जुनकाल में तुरभागे पैदा हो जाएगा जे दोस्टों तो दोस्टों आपको इसे जश्यों को बिलकूल भी नहीं करना चाहिए और इसे जो कारे करते हैं उनके जुनकाल में मात्र 10-15 दिन के ही अंतर दुरभाग आने लगती है काम गलत होने लगते हैं काम बिगड़ने लगते हैं जे दोस्टों इसके लिए खोशिश करें कि गरीबों को आपको भोजन कराना चाहिए जे दोस्टों अगर आप इसा गलती कभी अपने जुनकाल में किये हैं तो तरह से आपके घर में फरकारशिक कबजा कर लिते हैं तो दोस्वों 18 दिन तक आपको बश गरिवों को कुछ न कुछ आशायों को कुछ न कुछ दानपुन करना है शाथी साथ भोजन भी करना है दोस्वों आपके अपनी चानुशार आप भोजन करशकते हैं शाथी साथ आपको बदा दे कि उत्तम वस्त्र का भी आपको दान करना है अगर आप ये गलती की है तो दोस्वों आपको ये चीज करना ही होगा औ और किशी से भी कोई भी चीज आपको मुक्त में बिल्कुल भी नहीं लेनी है अगर आपको दे भी राय है तो दोस्वों उसे नहीं लेना है कि अपने किचन में अगर आप कोई भी जुठा बढ़ता रखते हैं तो दोसों आपके घर में अनुपुर्णा देवी की वाश होता है आपकी किचन में तो दोसों आपके घर में कभी भी बरक्कत नहीं होती है इंसे और माता लक्ष्मी भी नराज हो जाती है जे तो जोकी धन भी रूख जाती है, रुजगार में काफी रुकावटें पैदा होती रहती है, शाय दोस्तों आपको इन सबी बातों को अब ध्यान में रखना होगा, गलत वयवशाय करने वाले जो भी लोग हैं, जो गलत तरीके से पेशे कमा कर पेशे को अपने घर में ला रहे हैं, और आने वाला शमय आपके लिए बहुत ही शादा खराब हो जाएगा, तो दोस्तों आप बश इतना प्रयाश करें कि शमय के शाथ खुद में परिवर्तन लाएं, और दोस्तों जो भी आपने इने शारी गलतियों को किया है, दोस्तों इने दूर करने के लिए दोस्तों आपको अच्छे करमे हैं, तो आपके उम्र नहीं, दोस्तों आप जो भी कारिकरें के उनमें आपको शुपलता मिले गया, जिया दोस्तों इस उमर के लोग ही इस कारियों में शुपलता की प्राप्ति करें शकते ही, दोस्तों इस गलत भावना कभी किशी के अंदर नहीं होना चाह घर में दोस्तों किशी वी रिस्ताक में कड़वाध पैदा करते हैं किसी के यहाँ चुगली करते हैं किसी के यहाँ आधूसआशी मदभ भेत करवा देते हैं डोसो इनसी आपके द्रुभाग आने की श्बाववना बढ़ती है ले दोस्तों इसलिए आपको किसी दो वेक्तिके बीच में जाकर फूट पैदा बिलकुल भी नहीं करणा अगर दोस्तों आप ये गलत्य किये हैं तो दोस्तों इनके लिए भी आप बहुत बीज शर लुपा हैं दोस्तों अगर आप ये गलत्ति किये हैं तो आपको शनिवार के दिन शनी मंदरी में जाकर शर्षों के तेल को अर्पित करना चाहिए और भगवान शनीदेप कर्म फल दाता भगवान शनीदेप शे आपको छमा पराती करना चाहिए कि हमसे जो भूल हुई है प्रभू हमें अबुल शमज कर शवा कीजिएगा दोस्तों इनशे आप शुव की जुनकाल में फिर शे बदलाव होंगी और जब भी आप मंदिर जाते हैं तो दोस्तों वहाँ पर बेटे जो भी लोग होते हैं दोस्तों उन्हें आप जरूरी कुछ न कुछ दानपुन करके ही वापस आईएगा कि दोस्तों मंदिर में बेटे जो भी भिखारी होते हैं उनके उपर भगवान शुनदेव का प्रकौप होता है इसी के कारण वो लोग अपने जुनकाल में इतने परिशान रहते हैं अपने जुनकाल में इतने शारे दुरुभ बिखारी को देखते हूए वो बंदिर के शुनियों में भीक मंगते हैं तो दोस्तों अगर आप वस् समा करेंद कि ईनकाल में जो भी दुर भाग्य हुने शो भागय में बदल कर फिर छिखीछ आप इसलिक जम्काल मीं खın टीख सीज्श्जिंगी अपने जम्काल में ध्यान रखना है और ध्यान रखने की आपको बहुत ज्याद detention कि थे लिव दोस्व वो इंशान गलत नहीं होता जो शमे के शाद गलतियों को शुदारने की कोशिश करे दोस्तों गलत वो इंशान होता है जो दोस्तों कभी अच्छा करने की नहीं सोचते है हमेशा गलत धारना है अपने मन में रखते हैं लोगों को ठगने के बारे में सोचते रहते हैं दोस्तो आगे चलकर कभी उतने जुनकाल में खुश नहीं रह पाएंगे क्योंकि आज उनके जुनकाल में पेशे हैं ये बात याद रहें लेकिन दोस्तों आने वाले शमे में उनको भी भगवान शुन्देप के कर्मों का फल को जहिलना पड़ेगा जिया दोस्तों जो तुशियों की माने तो दोस्तों जो भी लोग एशे पेशे कमा रहे हैं जो भी लोग चोरी किवे वस्तों को पहनते हैं या फिर चोरी करते हैं इस परकार के ठगी करते हैं दोस्तों उनके जुनकाल में उनका भाग बिलकुल उनको का शात नहीं देता है जी हड़़ी उनकी जंगाल में पेशी आ जाए लेकिन किशी ना किशी बहाने वो पेशी उनके हातों से दूस्दों चला ही जाएगा जीहां दूस्थों तो दूस्दों ये भी दुर्भागी का एक बहुती बड़ा कारण है जिहां दोस्वों इन बातों को शाथ साथ ध्यान रखें शाथ साथ दोस्वों कभी भी किशी के ठगे हुए चीजों को आप बिल्कुल ही ना ले अगर कोई व्यक्ति ठगी किया है उसके शाथ आप मिलकर उस चीजों को शांस्ते दाम में खरिद रहे हैं तो दोस्वों एक परकार्ष ये भी आप उनमें शामिल होने का कारिकर रहे हैं यानि कि दोस्वों एक परकार्ष आप भी बुर्य कर्म कर रहे हैं जिहां दोस्तों अगर कोई व्यक्ति दो नम्मर के कारी करके आपको किसे भी चीज को शंस्ते में दे रहा है यार एक प्रखार्श के हैं तो दोस्तों चोरी किया हुआ शमान को आपको शंस्ते में दे रहा है और आप उन्हें ले रहें तो दोस्तों इस भी आपका भागी खर गरह और माता लक्षमी दोनों ही रूश्ट हो जाती है आपकी जुनकाल में काभी परिशानियों का शामना करना पड़ता है आपको जे तो सुन ना के खराब वस्त्र कभी नहीं पहना चाहिए जे तो सुन अगर आपके पास अच्छे वस्त्र है और उसके बावजुद भी जादक होता है उनके जुनकाल में लगतार कुछ ना कुछ दिकतें अर्चने आती रहती है और दोस्तों उनके किश्मत उनसे रूट जाती है जे दोस्तों अगर आप विश्यकार किये हैं गलती किये हैं तो दोस्तों इनी से आपकी किश्मत आप से रूट गई है दोस्तों अगला बाद, जिनका आपको भिशेज द्यार रखना चाहिए, दोस्वों अगर आप पढ़ाई करते हैं, तो दोस्वों अगर आप पढ़ाई नहीं भी करते हैं, अपने जुनकाल में आप सिक्षित वेक्ति हैं, तो दोस्वों अपना जो भी आपका कलम है, जिससे आप शम्मन्दे धानियां होने लगती है इसलिए कलम का इस्तिमाल करतेश में शावधानी बढ़तें और किशी को भी कलम ना दें जे दुसों अगर आप दे भी रहे हैं तो दुसों उस कलम को तूरंधी वापस ले लें हमेशा के लिए किशी को कलम देना दुसों नुक्शान दाय राशी होती है वे शबी राश्यों में करम परधान राशी माने जाती है इसलिए दूसों आप शिवी को इस बातों का ध्यान देना बहुत यदावशक है कि दूसों आप अपने जुनकाल में इस्तिरियों का श्यमान करें घर में रहने वाली इस्तिरियों का अपमान करने व और बहुत ही उनकी जुनकाल में शमशया आने लगती है जे दोसों प्राचिनकाल से ही या चेज प्रचलित है कि दोसों इस्तरियां घर में लक्षमी होती है इसके लिए दोसों उसका सम्मान करना घर में खुशियां और बरकत के शमान माना जाता है तो दोसों आपको अपने जुनकाल में अब बुशे इन बातों का ध्यान लखना है कि घर की जोबे इस्तरी हो बाहर की जो भी कहीं की इस्तरी हो दोसों उनका अपमान भूल कर भी नहीं करना है अगर आप उनका अपमान की हैं तो दोसों दोबार आप उनका शमान कीजी आदर कीजी और शादी शाद उन्हें खुश करके ही आप जाईए दोसों इससे आपके घर में खुशियां बरकत और माता लक्ष्मी का वाश होगा बृद्धी रिद्धी शीदी सभी आपकी जुनकाल में होने लगेंगी जे दोसों अगला जो चीज है अगर आप कभी भी किशिशे करज लिये हैं तो दोसों उस पेशा को आप जरूरी चुकाए जे दोसों अगर आप करज लेते हैं करज लेते हैं लेने के शमें आप जुख जाते ही और पेशे देने के शमें दोस्तों आप उस का पेशा हरपना चाहते हैं तो दोसों इश्या भूल कर भी आपको नहीं करना चाहिए अगर आप किसी का पेशा लिए हैं तो दोसों जल्द ही जल्द आप इन्हें चुका दें नहीं तो दोसों आप शिव को विदा दे कि जिन्से आपशिवी का इस्ट देव महादेव बिलकुली क्रोधित हो जाते हैं जे दोस्वं आपशिव को उदाते कि आपकी राश्य के जो इस्टे देवता होते हैं वो भगवान भूले ना थे और दोस्तों ये आपशी नराज हो जाते हैं अगर आपने इशाग कभी किया है किसी के हांथ से पेशा लिए हैं और दोस्तों अभी तक उनको पेशा नहीं दिये हैं तो दोसों याद किजीए और याद करके आप उन्हें पेशा वापश कर दिए वरना दोसों जो समश्याई आपकी जुनकाल में चल रही हैं दोसों वोज समश्याई चलती ही रहेंगी दोसमों, हमारे किश्मत खराब हो जाती है जब हमारे भगवान जी ही हमारी शात अच्छे नहीं होते ही जी हैं दोस्तों जी हो सकती है, गाय हो शकता है, भेंश हो शकता है, कोई भी जानों हो शकता है, कुटा बिली, पकड़ी, कुछ भी ऐसे चीज़ जिनको हमने नहीं बनाया, दोस्तों उसको भगवान ने बनाया, उनके शाथ हमें कभी भी लड़ना नहीं चाहिए, उनको मारना पिड़ना कभी भी नहीं चाहिए। दोसुं अगर आप एशा करते हैं कि ये शाक करना आप शबी के घर में दुर्भाग लाने के बराबर है। जी दोसों, शबसे पहले आप शिवी को बता दें कि आप शिवी का जो शुभाव होता है, कभी भी दोसों किशी के शाथ चल करने का नहीं होता है, लेकिन दोसों अगर आप कभी भी अपने जिनकाल में इशा गलती करते हैं, इशा कभी भूल करते हैं जब आपके मस्तिज में बहुत शारी गलत धर नहीं होती अगर आप उयश्य में जाने जाने में यश्य गलते किये हैं तो दोस्तों आपको इश्यवर से शमा मंगना है जिया दोस्तों और दोस्तों अगर आप एश्या करते हैं तो दोस्तों आप श्यवर को बिता दे कि खत्ब होने वाली है जिया दोस्तों आप शुपी को बता दें कि आपके जुनकाल में अभी जो गरहों के इस्तिती है वो बहुत ही महत्पूर बन रही है और दोस्तों गरहों के इस्तिती आपके शाथ महत्पूर होने शेक कल से आप शुपी की जुनकाल में कौन-कौन शी आपने जुणकाल में ईश्वर से छमा मांगना हैं और दोस्थों इश्वर के पारती है आपको हमेशा बिल्कूल बिश्वास की बन करेना दोस् valeur कभी बी अपने दिल में अप इसा मत्सूच है कि दू स्थ्वर नहीं है जिए हमान से दोस्तों आफ शिर्फी को बता दी कि गल्स शिव के जुनकाल बहुत ही बड़े परिवर्टों होने वाला ही जो भी आपने गलतियां कि आई-धोस plagiat बताइंगे क्या स्तिति बनने वाली है, हम आपको आगे बताने वाले शादी कौन से खुशकबरी आपको मिलने वाली है, कौन से जुनकाल के आपके वोए शपने साच होने वाले हैं कल से, तो आपके जुनकाल में अभी जुगरहों के सिती है, कल से आप शुब के जुनकाल में धनयोग, राजयोग, और शुक्षमर्दीयों का भीनिर्मान होगा। जी दोसों जिनके कारण मता लक्ष्मी और भगवान, भोले नात का भी अश्यम अश्यरवाद आप श्यवी के शाथ रहने वाले हैं। दोस्वों वे आपके लिए कोई बड़े चीज नहीं है, लेकिन दोस्वों अगर आप अच्छे कारे की शुरुआत कर रहे हैं, तो दोस्वों ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज है। दोस्वों कल से आप शुरु की जुनकाल में एक नए जिवन शुरु होने वाली है, कि दोस्वों आप शुरु को बताया दे कि यश्मी महालक्ष्मी नामका शुवियोकर निर्मान हुआ है, शरवार्शिदी नामका भी महायोकर निर्मान हुआ है, जिनके कारण दोस्वों ग घीर जोएगा है, अप्षभी को बता अजने में अपणा बढ़ा शक्ति हैं, मार्षभी के लिए चुलने को इसे बहुत ही परवल आप श्म没 के लिए, यंद्धा की ज Whether श्म me घासड की पूरा शहथया। हो स्लाइन यहाथ है। शंतां शंबंदी जैसे की विभार नोकरी त्यादी दोस्तों इसे अगर आप योजना बना रहे हैं तो दोस्तों आप शुभी की योजनाई शपल होंगी महमानों की आवाज आई रहेगी शाद शाद आपको बता दें कि ये जो शमय है आप शबी के लिए शमय बहुती गती पूर रहेगा गरन चितरों की जो चार रहेगी दोस्तों उनका शुभ परभाव आप शबी के उपर पड़ेगा आपके पक्ष में ये शमय रहेगा जे दोस्तों ये शमय दोस्तों आपके पिछले जो भी शमय बहुती परिशान थे दोस्तों वो शमय शाएं कल से खत्म होंगी और प्रिवार्श मंद्य जो भी शमय शाएं हैं दोस्तों वो शमय शमय शाएं होंगी घर प्रिवार का महल शमय बच अच्छा रहेगा घर प्रिवार का श्योक्ष आपने जोनकाल में तरकी के नए श्तर तक जाने वाले हैं जे दोस्तों लाब के नए मोकेश में आपको मिलने वाले हैं। भरोशा नहीं करना हो चाहिए हो दोस्तों किशी के शाद रिस्ते की बात हो धन लेंदेन की बात हो शवी में दोस्तों आपको शावधानी पुरवक ही कार करना है। जब वो शब सच होने वाले हैं। आप नए मकान वहान की खरदारी कर सकते हैं। शमे आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आपको इस बात की जानकारी देदें कि दोस्तों यह जो शमे हैं। आपके राशी के लिए बिसे शुरुप से बहुत ही महत्पुन शावित होगा। और यह शमे बस आपको क्या करना है कि अपने गुश्य पर अपने जो भी अबदर्श्य भाव है। दोस्तों इन पर आपको निंतर रखना होगा। परवारेश में आपका भरपूर खुश रहेगा हम आपशी को बदा दे कि धनलाप की कुछ यह आउश्चर आप शुभी को प्राप्त होंगे जिसे आप अपने आर्थी की सिद्धों को बिल्कुली बदल सकते ही शादे साथ दोस्तों यह में आप बेफिजुल के खर्चों से आपको बचना होगा शंतुलित बजर को आपको बना कर रखना होगा यह दोस्तों उनमें शुदार आएगा और जो भी पक्ष है वया पक्ष में आईगा जैदोस्तों और शंतुलित को बिल्कुली एक नम्मर का कार नहिकाना का उसेप़ गलति आपको नहीं करने कि आप फंस जाहे हमेशा शारिक अगजात रगें ताकि आप किसी के भी नजरों बुरेना बने दोस्तों शादिशा हम आपको ददादें शादिशा दोस्तों हम आप शुब को बदा दें कि गरहों के इस्तिती नचत्रों की जो चाल हो आपके शाथ है बस आपको थोड़ी शेशावधनी बरतनी है और अपने जुनकाल में जो भी शबलताएं आ रहे हैं उनक अपने कारे के प्रति लगाव रखें किसी की बीबातों में किसी के भी बैकाव में बिलू शाधन रखें ये आपके लिए बैतर होंगे शंतान की इसिक्चा के रियर श्मंदी जो भी गतिवधिया है ये श्मे वह आपका शाध देगा कुल में आकर कहें तो दोस्तों ये श्मे आपका घर का महौल बच्चों को लेकर समझ जाएं जो भी ती वह श्मापत होंगी और घ हमेशे कारि मिलने वाले हैं जो की दोस्तों आपके लिए बहुत ही महत्पून होगा हुग तो दोस्तों ये थी आपके जुनकाल में कर दो में फाल दो पर की शुबनी दो डौन इसमेशी जबी हो था विडियो थोड़ी शी बारे में आपको भी पता होगा के वीडियोम बहुत शारी शमय लगे हैं जोकि, दूझने आपके शमय को अच्छे बना सकी शमय लगा लेकर दूझने आपके जनकाल को बहतर बना सकी उन्से दूझने हमारा ये मेहनत शकुल हो जाएगा तो दूसनों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना बोलें शारी साथ दूसनों चैनल पर नए हैं तो दूसनों चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ही ना बोलें